तो आप लोग कैसे हैं यहाँ पर मैं भी अच्छ हूँ अलंगदिल्ला इंशाला आप भी अच्छ हूँगे तो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे एक फिश फ्राय और वह भी रेडिमेट मसाले में और कौन सा मसाला में यूज़ करती हो बहुत ही जबर्दस बनता है आप लोग जरूर ट्राय कीजिएगा और साथ ही साथ हम जो घर के मसाले में बनाते हैं तो इंशाला फिर पभी में आपका श्राय करूँगी तो चलिए किस तरीके से जो है रेडिमेट मसाले का में मनाती हो और कौन सा मसाला यूज़ करती हो बहुत ही जबर-जबर्दस बनता है तो आप लोग एंड तक वीडिय कर लोगी कि किस तरीके से मैं ग्रेवी बनाती हूं और कई तरीकों से बनती है तो फ्रेंडはは एपनीं जो मीरी मम्मी की स्टइल में में मूं हम आपके या शयर करने वाली हूं इस जो और यहाश़ और यूज करके बाहरत में बात बनाऊंगी जो इसको रख लोग ठीके तो चलिए अभी हम जो फिश फ्राइब कर लेते और कैसे मसाला और कौन सा मसाला मतब मैं यूज करती हूँ चार से पांच पानी मैं लें टीके बहुत हायँ, यहाँपे यहाँ भी फिश को रजी में देश लेख्वë है और यहाँपे ऽमम्हम न पर रिका मिसाला आख पर दाए-गज पर कंश करते हैसे बहुत हिनके इंड् yogi व digital मातश करते हाँ यहां पर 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 यहां प पेज दाल दी, मैंने आदा टीस्पूल, लाल बीज पाउडर डाल दी, अब चाहे तो पेज भी जा सकते हैं, तो यहां पर मैं जोड़े पाउडर डाल रही हूँ, और साथ में यह थोड़े से मसाले को डाल लेंगे, वन केजी में आप बन तैकिड यूज कर सकते हैं, यहां म इस अची से मिक्स कर लोगी और फिर फ्रेंस आदी गंटे के बाद मिलते हैं, यहां पर एक फ्राइड पैन या आप कराई में सुख फ्राइड कर सकते हैं फ्रिश को, तो यहां पर मैंने फ्राइड पैन में जो है ओल गरम कर लिए, अब इसमें हम फ्रिज डाल देंगे और अच्छे से दोनों साइड से पका लेंगे, तो फ्रेंस यहां पर जो है आदे घंटे से मैंने से मेंडेन करके रखी ती तो चलिए अभी से फ्राइड लेते हैं, तो फ्रेंस यहां पर हम अच्छे साथ इसे दोनों साइड से फ्राइड कर लेंगे, और फ्रेंस आप चाहे तो आप ज़रू ट्राइए कीजिए और कमेंच कीजिए तो फ्रेंट्स यहां पे दोनों साइज अच्छे सब पक गई है अभी हम इसे निकाल देंगे देख सकते हैं बहुत ही अच्छी हमारी फिश फ्राइ रैडी हो गई है और आप चाहे तो इसमें हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं और साथी साथ आप नमक के साथ भी खा सकते हैं तो फिश का जो मसाला तो उसमें और नमक था पर आप चाहे तो ऐसी जो है फिश को आप नमक खा सकते हैं काफी टेस्टी लगता है आप यह तरीक से भी ट्राइ कीजेगा क्या और साथ रही चट्नी जैसे कि दुट मीर, लिम्बु, मिर्ची, दूदीन आप डालते हैं क्यार करके यह बनाके बीर तो खा सकते हैं और साथ ही साथ या तो नमा के साथ भी बहुत ही अच्छी लगती है तो आप लोग टाए कीचिए और किस तरीके से आपने खाए तो आप लोग मुझे कमेट करके बताना और आपको यह फिश कैसी लगी तो आच के लिए थेंक्यू नेक्ट रुमिलते जब तक के लिए अल्ला आफिस